घुटने में सूजन आ रही है और बार बार आ रही है, जाती है, आती है, जाती है, तो बेटा बहुत सारे कारण रह सकते हैं। अगर कुछ लोगों के कारण होता है कि चोट लग गई, कुछ डैमेज हो गया, तो उस वजह से सूजन आ सकती है। एमआरआई कराई और चोट की कोई हिस्ट्री नहीं है, एमआरआई में भी नहीं ऐसा आ रहा, तो वो, वो चीज़ें हट गई। उसके अलावा कई सारी और चीज़ें होती है जिसकी वजह से सूजन आ सकती है। पहला होता है gout. Gout का मतलब है कि हमारी बॉडी में यूरिक एसिड इंक्रीज हो गया है। अब यूरिक एसिड इंक्रीज का जब हम टेस्ट करते हैं सो कभी ऊपर आता है, कभी यूरिक एसिड ऐसे ऐसे ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करता है ब्लड में, जिनके इंक्रीज होता है। सो कई बार टेस्ट करने पड़ते हैं पकड़ने के लिए कहीं यूरिक एसिड इंक्रीज है यानी आपके एक टेस्ट में पकड़ में आया है। तो जैसे ही हमारी बॉडी में यूरिक एसिड इंक्रीज होता है, वो सारा यूरिक एसिड हमारे जोड़ों में जम जाता है। जोड़ों में जम जाता है तो ब्लड का यूरिक एसिड कम हो जाता है। तो रिपीटेड टेस्ट करते हैं तो पकड़ में आता है। तो यूरिक एसिड एक कॉज हो सकता है, जो gout बोलते हैं कि भाई यूरिक एसिड में क्रिस्टल्स जम जाते हैं जोड़ के अंदर, जो जोड़ों ख़राब करते हैं और सूजन देते हैं। रूमेटॉइड आर्थराइटिस के कारण हो सकता है, एंकाइलोसिंग स्पॉन्डिलाइटिस के कारण हो सकता है। इन दोनों के टेस्ट होते हैं जिससे मालूम पड़ता है कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस है या नहीं है, या एंकाइलोसिंग स्पॉन्डिलाइटिस तो नहीं है। वो भी सब R A factor, N T C C P और इस तरह के टेस्ट से E S R C R P से मालूम पड़ता है। अगर gout है तो gout की दवाई दी जाती है लाइफ लॉन्ग। अगर बाकी कोई चीज़ें हैं तो उसकी दवाई दी जाती है लाइफ लॉन्ग। इसके अलावा एक और होता है जिसको बोलते हैं पिगमेंटेड विलोनोड्यूलर साइनोवाइटिस, ये भी कंडीशन है, ये भी बायोप्सी से मालूम पड़ता है कि अंदर जाए घुटने में यहाँ से टुकड़ा जांच के लिए भेज दिया तो उसके हिसाब से उसकी दवाई चालू हो जाती है। सो अगर आपके चोट नहीं लगी तो इतनी सारी बीमारियाँ हैं जिसकी वजह से घुटना फूलता है, और घुटना फूलता है मतलब घुटना ख़राब होगा, चलते रहते तो नहीं फूलेगा ना किसी का, फूलेगा तो मतलब कोई चीज़ आ रही है, कोई चीज़ डैमेज कर रही है तभी सूजन आ रही है। वो डैमेज करी तो घुटना तो किसी की ना बेटा। वो तो बेटा ये सिस्टम एक बीमारी है आपको, ये कोई चोट नहीं है, इसकी दवाइयाँ ज़िंदगी भर चलेगी। पहली चीज़ ये ठीक नहीं कर सकता मैं कि इसको सप्रेस कर सकते हैं। रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, सप्रेस करके रखो, gout है, gout डाइट लो, दवाइयाँ लो, सप्रेस करके रखो। कोई और बीमारी है तो भी वो सप्रेस करके रखो, क्योंकि ये ऐसा नहीं है किसी से इन्फेक्शन लग गया हमें, कोई बैक्टीरिया आ गया, मैं दवाई दूंगा तुम ठीक हो जाओ, ये तो ज़िंदगी भर चलेगी। पर ज़िंदगी भर क्या सारी बीमारियों की दवाई लेते रहोगे? किसकी लोगे? मालूम क्या है कौन सी है? मालूम नहीं है तो मालूम कैसे पड़ेगा? दूरबीन की जांच से मालूम तब पड़ेगा जब मैं दूरबीन अंदर डालूंगा, मैं देखूंगा, मेरे को फ़ोटो दिखेगी, पिक्चर दिखेगी, मुझे समझ में आएगा क्या चीज़ जम रही है। क्योंकि अगर gout के क्रिस्टल होंगे तो अलग दिखेंगे, रूमेटॉइड आर्थराइटिस का अलग दिखेगा, पी वी एन एस का अलग दिखेगा पिक्चर। तो एक तो मेरे को देखते ही समझ में आ जाएगा क्या बीमारी है जो अभी तक मालूम नहीं पड़ रही, अंदाज़ा लगा रहे हैं डॉक्टर सारे, कुछ ये दवाई दे रहा है, कुछ वो दवाई दे रहा है, अंदाज़ा लगे जा रहा है। अंदाज़ा नहीं लगता ना बेटा, मालूम पड़ सकता है, अंदर कैमरा जाएगा मालूम पड़ जाएगा। उसके बाद वो जो टिश्यू है उसका सैंपल भेज देंगे, वो जांच भी आ जाएगी कि आगे कौन सा क्रिस्टल है। सो ब्लड की टेस्ट होती है पूरी बॉडी के लिए, वो अंदाज़ा है। घुटने का टेस्ट होता है सिर्फ घुटने के लिए कि दूरबीन से गए, देखा, समझा, जांच लैब में भेजी, हमारे पास आ गया भैया ये बीमारी है, हंड्रेड परसेंट यही है, अब इसकी दवा ज़िंदगी भर खाते रहो, ठीक रहो।
स्टेप वन, आप अपनी एमआरआई रिपोर्ट मुझे WhatsApp करें। स्टेप टू, मैं आपकी एमआरआई रिपोर्ट को डिटेल में स्टडी करके बताऊंगा कि क्या हम आपको बिना surgery के ठीक कर सकते हैं या फिर हमें surgery करने की ज़रूरत है, ACL internal brace surgery, और आपके नी में ACL के अलावा और क्या-क्या समस्याएं हैं और उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। स्टेप थ्री, जब आप मुझसे मिलने आएंगे तो मैं आपके नी का डिटेल्ड फिजिकल एग्जामिनेशन करूंगा, आपकी फिल्म्स को डिटेल में देखा जाएगा और उसको देखते हुए आपसे ट्रीटमेंट ऑप्शंस डिस्कस किए जाएंगे। आपके जितने भी सवाल हैं उन सभी का मैं जवाब दूंगा। ACL internal brace surgery की रिकवरी आप देख सकते हैं हमारे फेसबुक के ACL WINNER GROUP में, और देख सकते हैं कैसे एथलीट्स तीन महीने के अंदर रनिंग चालू कर रहे हैं ACL internal brace surgery के बाद। आज ही अपनी एमआरआई रिपोर्ट हमें WhatsApp करें।